सब्सक्राइब शुरुबात करते हैं वीडियो की और आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूं टॉपिक और ऐ यानि की जो आइब P. रर्वी बैकन्सी निकालता है उसमें आप Office Assistant और Officer Scale 1st, 2nd, 3rd और शुटर्ण साफ हैं कैसे आप जोइन कर सकते हैं क्या एलिजबिट्री होती हैं, exam patterns , fees , selection process क्या होती हैं सब कोछ जहरेंगे ऐज की वीडियो में तो बने रहीे हैं फटाफट ग्यान के साथ और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल आइकन को जरूर प्रेस करें जब भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो सबसे पहला सवाल है कि जो बैकन्सी निकलती है और वो है क्या किसके लिए निकाली जाती है तो आरार भी होता है आपका आरार भी होता है आपका रीजनल रूरल बैंक ठीक है अब रीजनल बैंक कौन से कहलाते है रीजनल बैंक होते हैं ग्रामिन बैंक तो आपने सुने ही होंगे तो हर एक स्टेट मे लिए ग्राविन बैंक होते हैं तो उनके लिए अलग से बैकेंसी निकाली जाती हैं जैसे कहा जाता है और यह आई बीपेस और बैकेंसी के नाम से निकलती है तो यहां पर CRP क्या होता है जहां पर CRP होता है common recruitment process ठीक है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यह जो examination होता है इसके लिए qualification क्या होती है for the post of assistant office and officer skills कोई बी student या कोई बी candidate office assistant के साथ में officer skills का भी form फिलब कर सकता है यहां पर कोई भी रोग टोग नहीं है कि अगर आपने office assistant के लिए apply किया तो आप officer skills के लिए apply नहीं कर सकते आप दोनों form फिलब कर सकते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे कि जो examination है इसके लिए age limit क्या होती है ठीक है तो सबसे पहले age limit देख लेते हैं तो officer assistant के लिए जो age limit होती है office assistant के लिए 18-18 साल वहीं पर हम officer skills first, second, third की बात करती है जहां पर officer skills first यान कि assistant manager के लिए अठारा से 30 साल, officer skills second यान कि जो manager है उसके लिए है 21-32 साल और officer skills third यान कि जो senior manager है उसके लिए यहां पर age limit रखी गई है 21-40 साल वहीं पर बात करेंगी कि age relaxation भी दिया जाता है government job है तो age relaxation तो मिलेगा ही जहां पर OBC की बात करते हैं तो 3 years का relaxation मिलेगा वहीं पर SC जो candidate होंगे उनके लिए मिलेगा 5 साल का और वहीं पर PWD की बात करते हैं तो उनने दिया जाता है 10 साल का age relaxation ठीक है boys and girls दोनों ही इस form को fill up कर स चले next जो important topic है या फिर जो कहें कि इस vacancy के लिए आपके पास होना चाहिए वह है education qualification ठीके तो educational qualification क्या हो कि अगर आप office assistant के लिए apply करते हैं या फिर officer skill for second, third के लिए apply करते हैं तो सभी के लिए आपके पास होना चाहिए graduation की degree वह भी any stream यहां पर आपके पास graduation होना ही चाहिए चाहिए आपका BSC हो या फिर BA हो या फिर B.com हो आपके पास graduation होना चाहिए इसके लाव आपके पास होना चाहिए computer language साथ में local language का भी आपको experience होना चाहिए चलिए next साथ आता है कि अगर आप इस vacancy के लिए fill up करना चाहिए यानकि इस vacancy का form जब भी निकलता और आप इसे fill करना चाहिए इसकी examination fees के बार में जान लेते हैं तो office assistant की जो fees होगी वह होगी 175 रुपए SCST और जो PWD candidates हैं उनके लिए और 850 रुपए रखी गई है all जितनी भी candidate होंगे जर्नल और जो भी आते हैं OVC उन सब के लिए 850 रुपए fees होगी वहीं पर अगर आप officer scale के लिए भी apply करेंगे तो यही fees रखी गई है बात करते हैं examination होता कैसा है तो RRB जो examination होता है BPS RRB वह होता है आपका online examination computer based examination होता है बात करते हैं types of examination की ठीक है तो चाहिए आप officer assistant का दें या फिर officer scale का exam देते हैं CRP RRB में तो आपको यहां पर जो examination की जो two part होते हैं पहला होता है आपका pre और second होता है आपका means ठीक है तो जो candidate pre qualify करते हैं उन मेंसे short list किये जाते हैं for means के लिए ठीक है आपका number जो भी number आएंगे उन number के साब से आपका selection होगा और आपको कोई भी एक branch दे दी जाएगी बहुंपर officer skill के लिए आपको देना होगा interview और after interview जो candidate shortlisted होएंगे उनको दिया जाएगा provisional allotment के चलिए अब पैटर देख लेते हिंगे परे के लिए क्या होता जो जो प्री एक्जाम होता है उसका पैटर्न सिंपल सा होता है और वो होता है reasoning और issues और numerical ability आता है अपको ठीक है यह आपको दोनों के लिए काना पड़ता है बहीं पर means की बात करते हूं तो office assistant or officer skill टू आवर्स का यहां पर टाइम मिलता है आपको 200 मार्ग का कॉश्चन होगा जिसमें रिजनेंग, कम्पूटर नॉइज, इंग्लिश, हिंदी और नुमेरिकल एबिलिटी से रिलेटिट यहां पर आपको कॉश्चन पूछे जाएंगे वहीं पर ऑफिसलस के सेकेंड थर्ड के लिए कुश्चेंज इस हो सकते हैं बाकी सब सेम यहां पर आपका पैटर्न होगा फॉम मेंस के लिए ठीक है तो आईवीपियस, CRP, RRV की बैकेंसी निकालदा रहता है और इसकी जो बैकेंसी हैं मतलब इस सीरीज में चलती हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ठीक है तो जब भी कोई भी न्यू वेकिंसी आती है तो उसका जो वीडियो है आपको जरूर मिल जाएगा ठीक है और एनी इन्फोमीशन तो आपको लिंक डिस्क्रिशन में मिल जाएगी IVPS की वहां पर जाकर के भी आप और अच्छी तरीके से देख सकते हैं ठीक है तो यह था वीडियो जहां पर मैंने बात की कि हाउ टू बिकम ऑफेस असेस्टेंट एंड ऑफिसर इसकेल फर्स सेकेंड थर्ड इन रर्वी बैंक्स यान कि जो आपके ग्रामिंट बैंक्स हैं उनमें आप कैसी ज्वानिंग ले सकते हैं तो यह था एक छोटा सा वी हुआ हुआ है